नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है YouTube channel Job Alert Guru में। आज हम आपको बताने वाले हैं एक जनवरी 2020 से नए लागू होने वाले 10 बदलाव के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको नहीं पता है तो ये आपको जान लेना चाहिए कि 1 जनवरी 2020 से क्या नए बदलाव होने वाले हैं। नए साल में कई नियम बदलने जा रहे हैं। अगर आप बदलते हुए नियमों से वाकिफ नहीं हैं तो आपके लिए परेशानी हो सकती है, क्योंकि हो सकता है कि ये नियम आप पर भी लागू हो। तो इसलिए आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। साथ ही अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लें और इस वीडियो को लाइक करें। इस बटन को दबाकर अपने दोस्तों को यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर, गूगल पर आप शेयर भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बता दें एक जनवरी 2020 से लागू होने वाले 10 नए बदलाव के बारे में। दोस्तों, अगर आपने अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं किया तो जल्दी कीजिए, क्योंकि इसके लिए सीमित समय आपके पास कुछ दिन बाकी है। आप इस अपने आधार से पैन कार्ड को लिंक कर लें, बहुत ही आसान है। आपको यहाँ पर क्लिक करना है लिंक टू आधार। उसके बाद में आपको अपने पैन नंबर लगाने हैं, उसके बाद में अपने आधार नंबर लगाने हैं। जो आधार में आपका नाम है वो नाम टाइप करना है, इसे यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जो एंटर कैप्चा ये जो नंबर दिए गए हैं ये आपको टाइप कर लेना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लिंक आधार पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको वेरीफाई करना है। उसके बाद में आपका आधार है वो पैन कार्ड से लिंक हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने आधार को पैन कार्ड से लिंक कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका पैन कार्ड है वो इनएक्टिव हो जाएगा, यानी कि लेन देन के काम में आपका पैन कार्ड काम नहीं आएगा। तो इसलिए आप अपने आधार को पैन कार्ड से लिंक जरूर कीजिए। अगली बड़ी घोषणा राजस्थान में की गई है। राजस्थान में 2020 में इकतीस हजार पदों पर रीट की परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान में जो शिक्षित बेरोजगार है उनके लिए अच्छा मौका होगा। अगस्त 2020 में इकतीस हजार पदों पर रीट परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री द्वारा हाल ही में नई घोषणा की गई है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राज्य में शिक्षा विभाग में सितंबर 2020 में नए व्याख्याताओं की भर्ती के लिए नवीन व्याख्याता भर्ती परीक्षा आयोजित करने की प्रक्रिया शीघ्र शुरू करने के निर्देश दिए हैं। गहलोत ने शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक में कहा कि इसे वर्तमान सत्र में अध्ययनरत छात्र भी नई भर्ती के लिए पात्र हो जाएंगे। इसके लिए राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी कि आरपीएससी ने सितंबर 2020 में इस परीक्षा के लिए अपनी सहमति प्रदान दी है। उन्होंने कहा कि दो वर्षों से अध्ययनरत लाखों अभ्यर्थियों के हित के मद्देनजर अगले वर्ष जुलाई 2020 से शुरू होने वाले नए शैक्षणिक सत्र में रिक्त पदों पर व्याख्याता उपलब्ध हो, इसके लिए वर्तमान में चल रही 5000 पदों की व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 का आयोजन नियत तिथि पर ही करने के निर्देश दिए हैं। वहीं REET 2020 में 31,000 पदों पर रीट की परीक्षा आयोजन किया जाएगा। इकतीस हजार पद भरने के लिए अगले वर्ष 2 अगस्त 2020 को रीट परीक्षा आयोजन की जाए। इससे बेरोजगार अभ्यर्थियों को रोजगार के पर्याप्त अवसर मिलेंगे।
उन्होंने कहा कि जनजाति योजना क्षेत्र के अभ्यर्थियों की मांग को दृष्टिगत रखते हुए इनमें से 6080 पद पर टीएसपी क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित रहेंगे। अगला नियम है 31 दिसंबर 2020 तक अगर आप रिटर्न फाइल करते हैं तो आपको पांच हजार रुपए ही लगते हैं। अगर आप उसके बाद में जब रिटर्न फाइल करते हैं तो आपको दुगना पैसा देना हो सकता है, यानी कि आपको 31 दिसंबर 2019 के बाद में अगर आप रिटर्न फाइल करते हैं तो आपको दस हजार रुपए तक का जुर्माना लग सकता है। अगर आपने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल नहीं की है, अगर आप इनकम टैक्स फाइल रिटर्न करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले एक नंबर एंटर बेसिक डिटेल भरना है, उसके बाद में रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है, उसके बाद में रजिस्ट्रेशन वेरिफिकेशन करना है, उसके बाद में रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल सबमिट करना है। तो इस तरह से आप अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइलिंग भी कर सकते हैं 31 दिसंबर 2019 तक, ताकि आपको पाँच हजार रुपए ही लगे। उसके बाद में आपके हो सकता है दस हजार रुपए लगे। अगला सबसे बड़ा नियम है 2020 में सबका विश्वास योजना है वो 31 दिसंबर 2019 के बाद में बंद हो जाएगी। सर्विस टैक्स और एक्साइज ड्यूटी से जुड़े पुराने लंबित विवादित मामले के समाधान के लिए पेश की गई सबका विश्वास योजना 31 दिसंबर 2019 को समाप्त हो रही है। योजना को इससे आगे विस्तार दिए जाने की संभावना नहीं है। वित्त मंत्री ने बजट में इस योजना की घोषणा की थी, लेकिन अभी इसे 31 दिसंबर 2019 तक ही रखा है। अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपके पास बहुत ही कम दिन है, आप 31 दिसंबर 2019 तक इस योजना का लाभ ले सकते हैं। सबका विकास योजना 1 जनवरी 2020 से बंद हो जाएगी। अब हम आपको बताते हैं जीएसटी रजिस्ट्रेशन के बारे में। जीएसटी रजिस्ट्रेशन को आसान बनाने के लिए आधार के जरिए जीएसटी रजिस्ट्रेशन का फैसला लिया गया। एनुअल रिटर्न फाइल करने की समय सीमा दो महीने बढ़ाकर 30 अगस्त 2019 कर दी गई थी, जबकि नया जीएसटी रिटर्न फाइलिंग सिस्टम 1 जनवरी 2020 से लागू हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो नया नियम लागू हो जाएगा। अब आधार से भी आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे 1 जनवरी 2020 से। दोस्तों, अगर आपके पास बिना चिप वाला एटीएम है तो आपको जल्दी करना है, क्योंकि 31 दिसंबर 2019 इसकी लास्ट डेट दी गई थी। 1 जनवरी 2020 से बिना चिप वाला एटीएम मान्य नहीं होगा। अगर आप इसे चेंज करवाना चाहते हैं तो आप इसे फ्री में करवा सकते हैं। हो सकता है 1 जनवरी 2020 से आपका एटीएम चार्ज भी लिया जाए रिप्लेस करवाने के लिए। अगली बड़ी घोषणा एसबीआई के द्वारा की गई है। 1 जनवरी 2020 से कैश लेन देन में बड़ा बदलाव किया जाएगा। एसबीआई बदल रहा है एटीएम से पैसे निकालने के नियम। जी हाँ दोस्तों, देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक भारतीय स्टेट बैंक ने ग्राहकों के लिए एक नई व्यवस्था शुरू की है, जिसके माध्यम से ग्राहक धोखाधड़ी का शिकार होने से बच पाएंगे। एसबीआई ने एटीएम से पैसे निकालने के नियम में बड़ा बदलाव किया है। नई सुविधा की शुरुआत 1 जनवरी 2020।
से हो जाएगी। एसबीआई अपने ग्राहकों के लिए एटीएम में कैश निकालने के लिए वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी की सुविधा लेकर आया है। यह नई सुविधा देश भर के सभी एसबीआई बैंक के एटीएम से लागू हो जाएगी। बताया गया है कि एसबीआई ग्राहकों को 1 जनवरी 2020 से नई सुविधा का लाभ मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एसबीआई के एटीएम से दस हजार रुपए से ज्यादा का कैश विड्रॉल करते हैं तो आपके पास एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को वेरीफाई करने के बाद में ही आप दस हजार रुपए से ज्यादा पैसे निकलवा सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की यह नई सुविधा 1 जनवरी 2020 से लागू हो जाएगी। तो दोस्तों ये तो था आज का हमारा वीडियो 1 जनवरी 2020 से लागू होने वाले कुछ भयंकर नियम के बारे में। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपकी समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपके मन में सवाल विचार तो आप में कमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से आपको तुरंत रिप्लाई किया जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो। जय हिंद दोस्तों।